नागरिकता संशोधन एक्ट पर Supreme Court में सुनवाई जारी है। 144 याचिकाओं पर आज सुनवाई होनी है। तीन जजों की बेंच कर रही है सुनवाई। CAA के खिलाफ जयराम रमेश, ओवैसी महुआ की अर्जी भी आज होनी है। भीड़ की वजह से कोर्ट रूम के दरवाजे खोल दिए गए हैं। तो आज 144 याचिकाओं पर Supreme Court में सुनवाई होनी है। CAA के खिलाफ लगातार जो इतने दिनों से विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, उसको लेकर आज Supreme Court में सुनवाई होनी है। 144 याचिकाएँ बताई जा रही है, जिसमें तीन जजों की बेंच कर रही है इस बड़े चीज पे सुनवाई। CAA के खिलाफ जयराम रमेश ओवैसी की अर्जी है। भीड़ की वजह से कोर्ट रूम को खोल दिया गया है। और इस खबर पे ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे संवाददाता अमित दुबे सीधा लाइव मौजूद है। चलिए उनसे बात करते हैं। अमित, क्या माहौल वहाँ देखा जा रहा है? आज आज सुनवाई होनी है 144 याचिकाओं को लेकर, क्या भीड़ की वजह से कोर्ट रूम को खोल दिए गए हैं?
जी बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी चीज कि हर कोई इंतजार कर रहा है, चाहे वो CAA के समर्थन में हो या उसके विरोध में हो।
बिल्कुल
जो ये 144 याचिकाएँ डाली गई, 143 याचिकाएँ बताई जा रही हैं, जो कि इसके समर्थन को लेके भी हैं, इसके विरोध को लेके भी हैं, 370 को लेके भी हैं, जो हिंसाएँ हुई उन्हें लेके भी है।
जी
और एक याचिका जो है वो केंद्र सरकार की तरफ से डाली गई, जिसमें ये कहा गया कि सभी मामलों की सुनवाई Supreme Court करे और सभी मामलों की सुनवाई ए, ए, एक एक साथ ही हो। तो इसे लेके केंद्र सरकार की तरफ से एक याचिका डाली गई। बाकी 143 याचिकाएं अन्य अलग-अलग नेताओं संगठनों के द्वारा यहाँ पे डाली गई हैं। और अब चूंकि जब सुनवाई होनी तो उससे पहले यहाँ पे एक प्रदर्शन भी देखने को मिला, जहाँ पे एनपीआर CAA के विरोध में यहाँ पे महिलाएं देखी गई। हालांकि उन महिलाओं को विरोध प्रदर्शन देखते हुए पुलिस ने उन्हें यहाँ से हटा दिया। और अब जब कोर्ट सुनवाई करेगा तो बहुत ज़्यादा भीड़ है, जिस हिसाब से याचिकाएं बताई जा रही है उसी के अकॉर्डिंग भीड़ भी है।
जी
और कोर्ट का जो रूम है जहां सुनवाई होनी है वो पूरी तरह से भरा हुआ है, कई लोगों के अंदर प्रवेश भी नहीं मिला है। और सबसे बड़ी चीज़ कि पहले Supreme Court ने जो टिप्पणी की, की थी कि हिंसा के बाद ही मामले की सुनवाई कोर्ट करेगा, तो अब जब तीन जजों की bench justice chief justice Bobde की अगुवाई में बैठेगी तो जाहिर तौर पे सारी चीज़ें जो हैं वो कोर्ट के सामने आएंगी। जी
जी बिल्कुल। पर अमित, आपसे ये भी जानना चाहेंगे, जैसे 144 याचिकाओं पर सुनवाई होनी है, पर शाहीन बाग के बारे में बात करें तो लगातार काफी दिनों से वहां पे विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं, तो माना यह जाए कि आज उस मामले पे भी सुनवाई होगी और एक अहम फैसला निकलकर बाहर आएगा।
जी बिल्कुल, देखिए चाहे हम CAA की बात करें, एनपीआर की बात करें, 370 की बात करें, पैंतीस ए की बात करें, जगह जगह जो प्रदर्शन हुए उनकी बात करें, सभी याचिकाएं यहाँ पे लंबित हैं और Supreme Court हर याचिका पे सुनवाई करेगा। शाहीन बाग की बात करें तो शाहीन बाग को लेकर पहले भी कोर्ट ने टिप्पणी करी थी, हालांकि कोर्ट ने ये नहीं कहा था कि जो लोकतंत्र में विरोध करना, किसी भी चीज़ का विरोध जो है वो असंवैधानिक है, इसीलिए पुलिस को निर्देश दिया था कि पुलिस अपने अकॉर्डिंग काम करे कि किस तरह से पुलिस जो है कानून व्यवस्था को स्थायी रख सकती है।
जी।
हालांकि कोर्ट ने ये, इस तरह का आदेश नहीं दिया था कि शाहीन बाग से प्रदर्शनकारियों को हटाया जाए। और आज जब सुनवाई होगी तो जाहिर तौर पे शाहीन बाग का मसला भी कोर्ट के सामने होगा, जरूर कोर्ट इसे लेके डिसीजन देगा, क्योंकि जिस रोड को ब्लॉक किया गया उस पर 10 लाख से ज़्यादा वाहन जो है वो रोज गुजरते हैं और ऐसे में जो ड्यूटी करने वाले हैं, रोज जो बाहर से आने वाले हैं, उन सबका रास्ता बाधित हो रहा है और पुलिस के कई प्रयासों के बावजूद अब तक शाहीन बाग के प्रदर्शन को रोका नहीं जा सका, रोड को खा, खाली नहीं कराया जा सका।
जी। बिल्कुल।
जी
जी बिल्कुल, तो बहुत आम जो आम जनता परेशान हो रहे हैं, आप कह रहे हैं कि कोर्ट के बाहर बहुत ज्यादा भीड़ देखी जा रही है, तो कितनी भीड़ है आपसे ये जानना चाहेंगे और ये सुनवाई कब तक चलेगी?
देखिए, Supreme Court की बात करें तो गहन चेकिंग होती है गेट पे और उसके अंदर फिर पार्क है और दो सिक्योरिटी है जिन्हें क्रॉस करके जिस रूम में सुनवाई होनी है वहां तक, उस कोर्ट तक पहुंचना होता है। तो जाहिर तौर पे वहां के लिए विशेष पास की जरूरत होती है, तो उस पास को जिन लोगों ने हासिल किया, यहाँ पे भीड़ इसलिए ज़्यादा दिख रही है क्योंकि 143 और 144 याचिकाएं जिनकी बात की जा रही है, तो हर एक के रिलेटेड जो पर्सन होते हैं उन लोगों को जाने की अनुमति मोस्टली मिलती है और यही वजह है कि कोर्ट रूम में भीड़ ज़्यादा दिख रही है।
जी।
उन लोगों को भी पास मिले क्योंकि याचिकाएं बहुत सारी है। हालांकि कई और लोग, कई ऐसे संगठन और वकील वो भी अंदर जाना चाहते थे जिन्हें परमिशन नहीं मिली। और कोर्ट रूम के बाहर जो खासतौर पे Supreme Court के जब हम अंदर घुसते हैं उसके बाद जो पहला घेरा होता है उसी घेरे के पास उन लोगों को रोक दिया गया है। हर कोई इस बात का इंतजार कर रहा है, जैसा मैं बता रहा था समर्थन वाले भी इंतजार कर रहे हैं कि कैसे Supreme Court डिसीजन दे, जो शाहीन बाग और अन्य जगहों पे जो इस तरह से लगातार प्रदर्शन हो रहे हैं उन्हें हटाया जा सके।
जी।
दूसरी तरफ विरोधी भी साफ तौर पर इसके जो विरोध में है उन्हें उम्मीद है कि Supreme Court शायद कोई ऐसा डिसीजन दे कि इस कानून को लागू ना किया जाए, तो इसे लेके भी हर कोई अपने अपने यहाँ पे मत रख रहा है। लेकिन जाहिर तौर पे चूंकि मामला Supreme Court में, डिसीजन Supreme Court को देना देना है, तो अब जब मामले की सुनवाई होगी तो हर कोई Supreme Court आके इस सुनवाई को ना सिर्फ सुनना चाहता है बल्कि जल्द से जल्द इस डिसीजन को सुनना चाहता है और यही वजह है कि आम सुनवाई से यहाँ पे भीड़ कुछ ज़्यादा है। जी
तो अमित, पक्ष का पलड़ा ज्यादा भारी है या विपक्ष का? क्योंकि 144 सुनवाई है, आपने कहा कि पक्ष में भी लोग बहुत सारे खड़े हैं और विपक्ष में भी हैं जिस पे याचिकाएं की गई है, तो किसका पलड़ा ज्यादा भारी नजर आ रहा है?
देखिए, यहाँ पे अगर हम बात करें तो सरकार जो है इसे लेके बिल्कुल भी चिंतित नहीं है। सरकार को, को पता है कि उनके पास बहुमत है और ख़ास तौर पे कोई भी संशोधन या कोई भी बिल जब लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों में पास हो जाता है, राष्ट्रपति के साइन हो जाते हैं, पारित हो जाता है, तो अब कोर्ट को ये देखना है कि जिस तरह से विपक्ष लगातार बिल को असंवैधानिक बता रहा है, तो क्या वाकई बिल असंवैधानिक है या सिर्फ लोगों को बरगलाने का नजरिया है।
जी।
कुछ तथ्य हैं जिन्हें लेकर Supreme Court सुनवाई करेगा, Supreme Court इसे लेके डिसीजन देगा। लेकिन जिस तरह सरकार तर्क दे रही है, ऐसा कहीं नहीं लगता कि डिसीजन जो है सरकार इसे लेके बिल्कुल निश्चिंत है कि डिसीजन उनके विरोध में जाएगा। लेकिन जो विरोधी हैं वो लगातार इस बात की पैरवी कर रहे हैं। यहाँ तक कि कल अगर हम कांग्रेस की बात करें तो उन्होंने न सिर्फ बिल को देश विरोधी बताया बल्कि संविधान के विरोध में इसे बताया और बोला कि भारत की जो खास तौर पे भारत का जो संविधान है उसकी मूल भाषा को ठेस पहुंची है। तो जाहिर तौर पे इस तरह की टिप्पणी आ रही है, लेकिन ये पब्लिकली टिप्पणी है। कोर्ट जो है कानून और संविधान से चलता है, कोर्ट इस पे इसे लेके क्या कुछ सोचता है, क्या कुछ कहता है, ये देखने वाली बात होगी।
जी।
जी
जी अमित, 144 याचिकाएं हैं, वक्त तो लगेगा, धीरे धीरे करके ही सभी याचिकाओं पर सुनवाई होनी है। क्या लगता है कितना वक्त लग जाएगा?
देखिए, पिछली सुनवाई में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगा था और कोर्ट ने अगली तारीख दे दी थी और उसके साथ में एक फिर से टिप्पणी की थी कि देश में कहीं भी हिंसा नहीं होनी चाहिए, पुलिस को अपने नज़रिए से निपटना पड़ेगा, विरोध करने का अधिकार है, लेकिन सरकारी संपत्ति या निजी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का अधिकार किसी को नहीं है।
जी।
इस बात की तीखी टिप्पणी जो वो Supreme Court द्वारा की गई थी। इस बार जब justice Bobde, justice Nazeer, justice Sanjiv Khanna, तीन जजों की बेंच जब बैठेगी तो क्या मामले की सुनवाई करती है, क्योंकि पिछले बार जितनी भी सुनवाई उनमें ज़्यादातर तारीख आगे बढ़ाई गई है, डेट आगे बढ़ाई गई है मामलों का संज्ञान लेते हुए। तो अब सबसे बड़ी बात यह है कि कोर्ट कितनी देर फैसला सुनती है और कितनी दलीलों को सुनती है, ये कोर्ट पे डिपेंड करता है। Supreme Court पे किसी तरह की कोई बाउंडेशन नहीं होती है, जजों को अपना, जजों का अपना डिसीजन होता है कि वो मामले की सुनवाई किस तरह से करते हैं और कितना समय देते हैं। जी
जी अमित, आपसे ये भी जानना चाहेंगे, 144 याचिकाएं हैं, पर वो कौन सी प्रमुख याचिका है जिसपे सभी की नजर बनी हुई है?
देखिए, अगर राजनीतिक दलों की बात करें, कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी याचिका है, चाहे जयराम रमेश की बात करें, असदुद्दीन ओवैसी की बात करें, मुस्लिम संगठन की बात करें, कई धार्मिक संगठन है उनकी बात करें, सारी याचिकाएं जो है वो ज़्यादातर याचिकाएं प्रमुख है।
जी। जी।
कुछ याचिकाएं ऐसी हैं जो छोटे-छोटे संगठन छोटे छोटे संगठनों के द्वारा डाली गई हैं। क्योंकि मामला जो है जगह जगह जो हिंसा हुई उसे लेके भी है, चाहे हम अलीगढ़ की बात करें या हम दिल्ली के इलाकों की बात करें, जब Supreme Court ने कहा था कि ये मामले हाई कोर्ट को थे और Supreme Court एक साथ में संज्ञान नहीं ले सकता और इस तरह के मामले जो है लोग हाई कोर्ट में लेके जाए और हर प्रदेश के लोग जो है वो अपने हाई कोर्ट गए थे, तो उन चीज़ों में हाई कोर्ट में हाई कोर्ट ने उन मामलों को भी संज्ञान में लिया है। क्या उसे लेके भी Supreme Court यहाँ पे कुछ आगे हाई कोर्ट को लेके कुछ टिप्पणी करता है या जो याचिकाएं यहाँ पे लंबित है उन याचिकाओं पे ही सुनवाई करता है। दूसरी जो बड़ी चीज़ मैं बता रहा था कि केंद्र सरकार की तरफ से जो याचिका डाली गई है उसमें साफ तौर पे कहा गया कि पूरे देश भर के जो मामले हैं उन सबका केंद्र Supreme Court होना चाहिए और Supreme Court पूरे मामले की एक साथ में सुनवाई करे।
जी।
तो क्या इस बात, केंद्र सरकार की इस बात को Supreme Court मानता है, ये भी देखने वाली बात होगी। जी।
जी अमित, बहुत सारी बातें हैं, आप नजर बनाए रखें। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे। पर एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, नागरिकता संशोधन एक्ट पर Supreme Court में सुनवाई जारी है। 144 याचिकाओं पर तीन जजों की बेंच सुनवाई कर रही है। तो आज का दिन अहम है, CAA के खिलाफ जयराम नरेश ओवैसी की अर्जी लगी हुई है और वहीं भीड़ की वजह से कोर्ट रूम के दरवाजे खोल दिए गए हैं। तो कई अहम मुद्दों पर आज सुनवाई होनी है, जिसको लेकर भीड़ भी बहुत ज्यादा है।